तो एक मल्टीबैगर स्टॉक में एक बड़ी समस्या आ पड़ी है और वो है कि monopoly आपकी खत्म होने की कगार पर है। Hi, this is Dev and watching Traders Diary और आज हम बात करने वाले हैं IEX के ऊपर। क्या monopoly वाकई में खत्म होने वाली है? क्योंकि बहुत सारी चीजें हैं जो कि समझना बहुत जरूरी है कि इसकी हिस्ट्री क्या रही है IEX की और यहाँ पर पावर एक्सचेंज इंडिया लिमिटेड के साथ क्या हुआ था। तो अभी हम ये पूरे केस को समझने की कोशिश करें कि क्या वाकई में monopoly खत्म होने वाली है और इसका कितना बड़ा impact है कि लोग जो बात करें कि स्टॉक प्राइस क्रैश होने वाला है, क्या वाकई वो क्रैश हो जाएगा। अभी इस कंपनी का मार्केट कैप है चौदह हजार आठ सौ तिहत्तर करोड़ रुपए और यहाँ पर आपका करंट प्राइस वन सिक्सटी सिक्स रुपीज चला है और यहाँ पर बुक वैल्यू पर शेयर सात रुपए सिक्सटी सेवन पैसे है। स्टॉक का पी रेशियो 48.40 पर अभी कामकाज कर रहा है। अब IEX यहाँ पर इंडिया की पहली एनर्जी exchange company है, उसके बाद P X, P, power exchange of India limited आई, उसके बाद तीसरी जो कंपनी है हिंदुस्तान पावर एक्सचेंज लिमिटेड के नाम से, और इसके जो प्रमोटर हैं वो काफी स्ट्रॉन्ग बताए जा रहे हैं। चलिए अब देखते हैं। अभी आपके ये स्टॉक का पी रेशियो और ईपीएस का चार्ट है और ये पांच साल का चार्ट है आपके सामने, और जरा सही से देखिएगा, ये जो आपकी लाइन है ना, ये आपकी पी रेशियो की है और ये जो कैंडल्स हैं वो आपके हैं यहाँ पर ईपीएस। तो आपका ईपीएस सन 2018 से लगातार आप देखिए लगातार ये ग्रो कर रहा है। अब आप कहेंगे monopoly, हाँ जी ये monopoly का असर भी है कि यहाँ पर लगातार ये ग्रो भी कर रहा है और हमको कोई ऊंच नीच यहाँ पर देखने को नहीं मिली है, अप एंड डाउन्स बहुत कम हमको देखने को मिला है। और यहाँ पर अगर हम देखें कि पी रेशियो कब बराबर आया, तो वो सितंबर के टाइम, सितंबर 2021 के टाइम ये जो पी रेशियो है वो आपका टकराने लगा, आपका ईपीएस के कैंडल से ऊपर जाने लगा, तो थोड़ा सा महंगा हो गया था उस वक्त। लेकिन अब आपका करंट में पी रेशियो आपका काम कर रहा है समथिंग यहाँ पर 50 के बिलो, और यहाँ पर आपका ईपीएस जो है वो आपका अबव है यहाँ पर फोर, थ्री पॉइंट फोर के आसपास आप, आपका जो ईपीएस है वो ट्रेड कर रहा है। तो अभी IEX में ऐसा क्या था कि इतना स्ट्रॉन्ग परफॉर्मेंस यहाँ पर स्टॉक मार्केट में हमको देखने को मिला। तो IEX का वो सबसे इंपॉर्टेंट चीज है वो है ऑपरेटिंग मार्जिन। जी हाँ, monopoly का असर देखिए, ऑपरेटिंग मार्जिन 85, 88, 82% जून 2022 में थोड़ा सा निकल के आया, थोड़ा सा कमजोर रिजल्ट की वजह से यहाँ पर थोड़ा सा डाउन हमें नेट सेल आती हुई दिखी और यहाँ पर एक्सपेंसेस भी कम हुए, एक्सपेंसेस तो लगातार उतनी रहे, प्रॉफिट में भी घटी देखने को हमको मिल गई, तो उस वजह से ऑपरेटिंग मार्जिन कम हुए। और यहाँ पर हो सकता है कि ये आपका जो असर है वो यहाँ पर अब दूसरे क्वार्टर में क्यू टू में आपका जो नया एक्सचेंज है H P, Hindustan power exchange H P E limited, उसका शायद असर आपको देखने को मिले। तो वो क्यू टू का बहुत इंतजार रहेगा क्योंकि अभी अभी तो ये एक्सचेंज स्टार्ट हुआ है, इसका कामकाज, इसका impact जो है वो आना बाकी है, तो तब यहाँ पर मार्जिन देखना बहुत जरूरी होगा। और अभी चार्ट देखिए, उसके बाद हम अपनी इंपॉर्टेंट बात पर आते हैं। और यहाँ पर चार्ट में आपका दिख रहा है, विजिबल है कि आपका कोई भी रिटर्न अभी जो है सारे के सारे फीके पड़ चुके हैं।
स्टॉक 290 के लेवल से गिरकर यहाँ पर 160 150 के आसपास कामकाज कर रहा है। तो ऑलरेडी यहाँ पर 50 परसेंट से ज़्यादा की डिस्काउंट पर ये स्टॉक कामकाज कर रहा है। तो अभी यहाँ पर कंट्री का third power exchange Hindustan power exchange limited के नाम से जाना जाता है। ये 6 जुलाई की न्यूज़ ने आपका यहाँ पर सारा का सारा खेल जो है बिगाड़ दिया, लेकिन ये 6 जुलाई की बात नहीं है, ये बात 2019 की। और ये 2019 से सरकार ये चाह रही है कि तीसरा पावर एक्सचेंज यहाँ पर जो है वो बनाया जाए। हो सकता है मे बी सरकार ये देख रही है कि यहाँ पर जो दो कंपनियां थी वो सारी की सारी, मतलब एक और कंपनी जो बनाई गई थी पावर एक्सचेंज इंडिया लिमिटेड के नाम से, तो वो कंपनी भी IEX के पास है। तो हुआ क्या था, पूरी सीन जो है वो क्या चल रहा था, दो पहली तो पहली एक कंपनी बनाई गई IEX के नाम से, इंडियन एनर्जी एक्सचेंज के नाम से, और इसने पूरी की पूरी monopoly जो है वो अपने हाथ में ले ली इंडियन एनर्जी एक्सचेंज ने। फिर उसके बाद देखा गया कि ये monopoly है और यहाँ पर एक और कंपनी को बना देना चाहिए, तो पावर एक्सचेंज इंडिया लिमिटेड के नाम से यहाँ पर एक और कंपनी बनाई गई। उसमें यहाँ पर IEX ने 98% एक्वायर कर लिया, 98% यानी कि पूरी मालिकाना जो है वो पावर एक्सचेंज इंडिया लिमिटेड में भी हासिल कर ली और IEX की monopoly डबल हो गई। यहाँ पर दोनों कंपनियां जो है वो IEX के हाथ में थी, IEX का मैनेजमेंट जो है वो अच्छी तरीके से काम करता, monopoly का पूरा फायदा। लेकिन यहाँ पर भी पूरी बात रुकी नहीं, यहाँ पर तीसरा एक्सचेंज ला के खड़ा कर दिया हिंदुस्तान पावर एक्सचेंज लिमिटेड के नाम से। और यहाँ पर ये इसके अगर आप देखेंगे तो इसके प्रमोटर जो है वो आपका है PTC India limited, Bombay stock exchange limited, ICICI bank limited. तो अभी आपको ये समझना है कि एक स्टोर वन है और स्टोर वन के सामने यहाँ पर स्टोर टू आ जाता है, तो क्या स्टोर वन का कामकाज जो है वो बंद हो जाता है? नहीं, यहाँ पर थोड़ा सा impact हमको जो है वो स्टोर टू से जहाँ पर जो मिलता हुआ है वो दिखता है स्टोर वन पर, लेकिन इतना भी नहीं कि यहाँ पर स्टोर बंद एकदम क्लोज हो जाए, ऐसा भी नहीं है। अगर इसका जो मालिक है वो स्ट्रांग होगा, अपने प्रोडक्ट को और स्ट्रांगली आपके सामने लाता है, तो यहाँ पर स्टोर टू को ये मात देने में आसानी करेगा। ये स्टोर वन की सेल्स यहाँ पर डबल और होती हुई नजर आएगी अगर इनके प्रोडक्ट और अच्छे होंगे स्टोर टू से। तो यही चीज़ है, आपको समझना यही ज़रूरी है कि monopoly जो है वो हमेशा नहीं रहती है। एक बिजनेस अगर स्टार्ट किया है तो या तो अगर उसमें monopoly है तो या तो वो शॉर्ट टर्म के लिए होगी या फिर हद तक मिड टर्म के लिए ये monopoly रहती है, लेकिन लॉन्ग टर्म में monopoly होना बहुत यहाँ पर जो है इम्पॉसिबल है। आप जो सोच रहे हैं IRCTC में जो monopoly आपको देखने को मिल रही है रेलवे स्टेशन पर IRCTC, वो monopoly भी खत्म हो जाएगी कुछ समय बाद। लेकिन इससे क्या IRCTC का कामकाज बंद हो जाएगा, नहीं, ऐसा नहीं होगा, सिर्फ कॉम्पिटिटर बढ़ जाएगा, मार्जिन थोड़े से इधर उधर बटने लगेंगे, लेकिन इससे ये नहीं होगा कि आपका जो आईआरसीटीसी है वो उसका कामकाज बंद हो जाएगा। आईआरसीटीसी और स्ट्रांगली परफॉर्म कर सकता है अगर उसके प्रोडक्ट और अच्छे होंगे। इंडियन एनर्जी एक्सचेंज में होना है, अगर इनके प्रोडक्ट और सॉलिड होंगे हिंदुस्तान पावर एक्सचेंज लिमिटेड से, तो ये और स्ट्रांगली परफॉर्म कर पाएंगे। monopoly से डरना नहीं है, यहाँ पर कोई ना कोई कॉम्पिटिटर तो खड़ा होना ही था पहले से ही, ऑब्वियसली बात है, यहाँ पर कोई ना कोई आ ही जाता है। तो यहाँ पर इसका मतलब ये नहीं है कि आपका स्टॉक का प्राइस जो है वो एकदम क्रैश हो जाएगा। हालांकि अगर कुछ बहुत ज़्यादा हिंदुस्तान पावर एक्सचेंज लिमिटेड ने बहुत स्ट्रांगली किया या बीट कर दिया IEX को, तो फिर यहाँ पर वो प्रॉब्लम आ सकती है। लेकिन अब जो है जो शेयर होल्डर हैं वो इनके क्वार्टरली रिजल्ट पर बहुत ही ज़्यादा यहाँ पर जो है नज़र रखना होगा, दो तीन क्वार्टर तो एटलीस्ट, क्योंकि हिंदुस्तान पावर एक्सचेंज लिमिटेड अभी अभी स्टार्ट हुई है और उसका क्या impact है वो इसके मार्जिन, IEX के मार्जिन जो है क्वार्टरली जो आएंगे वो बता देंगे। तो अभी आपका बैलेंस शीट जो है वो अगर आप देखेंगे तो आपके पास रिजर्व जो है वो इस कंपनी में five five hundred ninety nine crore rupees का है और टोटल असेट जो है वो सोलह सौ पचानवे करोड़ के हैं इस कंपनी के पास। तो जो लोग अभी शेयर होल्डिंग पैटर्न को देखकर डर जाते हैं उन्हें मैं बता दूं कि आपको जो घटती हुई एफ आई स्टेक जो अभी डरा रही है वो आपको लग रहा होगा कि इस हिंदुस्तान पावर एक्सचेंज लिमिटेड के बाद एफ आई एस ने स्टेक घटाना जो है स्टार्ट कर दी, लेकिन ऐसा नहीं है। सितंबर 2021 इस स्टॉक के अंदर पीक था एफ I S का, वो 37.74% होल्ड करते थे और उसके बाद सितंबर 2021 से लगातार घटाते घटाते 20.77% पर स्टेक पहुंचा दी एफ I S ने। डी I S ने थोड़ी सी स्टेक बढ़ाई है, पहले कम की थी, अब यहाँ पर जो है इक्कीस पॉइंट पैंसठ परसेंट हो गई है, लेकिन फिर भी डी I S का जो सबसे हाईएस्ट पोजीशन थी वो 36.62 थी परसेंट यहाँ पर दिसंबर 2020 में, लेकिन अब वो घटकर इक्कीस पॉइंट पैंसठ रह गई है। पब्लिक यहाँ पर 57% पहुंच गई है। तो यहाँ पर एटलीस्ट आप दो क्वार्टर तो आपको देखने होंगे, क्योंकि अभी अभी एच पी ई एल यहाँ पर जो है स्टार्ट हुई है हिंदुस्तान पावर एक्सचेंज लिमिटेड, और यहाँ पर जो impact है उसको पूरा सा यहाँ पर देखने के लिए दो क्वार्टर यानी कि क्यू थ्री तक, अभी क्यू वन आ चुका है, क्यू थ्री तक तो आपको यहाँ पर वेट करना होगा, क्यू थ्री तक आपको मार्जिन देखना है, तभी यहाँ पर जो है हमें कुछ समझ में आ पाएगा। तो अभी यहाँ पर थोड़ा सा वेट एंड वॉच वाली स्टडी रहेगी, लेकिन ऑलरेडी शेयर प्राइस बहुत ज़्यादा गिर चुका है और अगर, अगर यहाँ पर एच पी ई एल की तरफ से अगर कुछ बहुत ज़्यादा यहाँ पर जो है कॉम्प्लिकेशन यहाँ पर खड़े होते हैं IEX के साथ, मार्जिनल प्रॉब्लम होती है या प्रॉफिट में थोड़ा सा और ज़्यादा कमी होती है, मार्जिन यहाँ पर गिर जाते हैं, सेल्स यहाँ पर कम आ जाती है, तो ऐसे में यहाँ पर शेयर प्राइस पर बहुत भारी impact पड़ सकता है। तो इसके लिए भी हमें तैयार रहना होगा। तो उम्मीद है आपको पूरी बात यहाँ पर जो है समझ में आ गई होगी, जो कि मैं कह रहा हूँ यहाँ पर वेट एंड वॉच की यहाँ पर जो है रणनीति आपको अपनानी होगी। तो अगर आपको इस वीडियो में कोई प्रॉब्लम, कुछ पूछना है, कुछ बताना, कुछ कहना है तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में कहिएगा और आप दीजिए मुझे इजाज़त। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।